Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं ताबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने arithmetic mean का continuous series से सॉल्व करने जा रहे हैं, यानी कि arithmetic mean को जिसे हम एवरेज कहते हैं उसे गाइस continuous series से सॉल्व करेंगे। continuous series कौन सी होती है? जो एक चेन में होती है, लाइक 0 टू 4, 4 टू 8, 8 टू 10, इस तरीके से, या 0 टू 10, 10 टू 20, 20 टू 30, ये जो होती है गाइस ये continuous series कहलाती है। और इस सीरीज के हिसाब से किस तरीके से मीन निकाला जाता है, जो कि बहुत सिंपल सा है गाइस। मीन का सबसे पहले मीन को इससे डिनोट किया जाता है, ठीक है। ये मीन का साइन है जो कि हम देख चुके हैं। आज की इस वीडियो में गाइस हम तीनों मेथड से सीखेंगे, यानी कि direct method जो कि सिंपल मेथड कहलाता है उससे भी करेंगे। तो सबसे पहले हमें गिवन क्या होता है, हमें एक्स गिवन होता है, एफ गिवन होता है। एफ बोले तो फ्रीक्वेंसी। अब हमें जब भी हमें continuous series हमारी होगी हमें एम निकालना है। एम बोले तो मिड वैल्यू, जो कि कैसे निकलती है, lower limit plus upper limit divided by 2, यानी कि 0 इसकी लोअर लिमिट है, इसकी अपर लिमिट है। इस, इस सीरीज में देखें तो 0 लोअर है, इसमें अपर है। तो अगर आप प्लस करके 0 प्लस 4 कितना हुआ, 4 डिवाइडेड बाय 2, 2 कर सकते हो। या आप नॉर्मली भी देख सकते हो गाइस कि इसमें से मिडल वैल्यू क्या आएगी। 0 और 4 के बीच में मिडल वैल्यू है 2, यहाँ पे 4 5 6 7 8 तो 6, इसमें 10, इसमें 14। आप ऐसे भी निकाल सकते हो, अदरवाइज फॉर्मूला लगा के भी निकाल सकते हो। जब आपकी मिड वैल्यू आ जाएगी तो आपको समझना है कि अब आपके इसकी इंपॉर्टेंस बिल्कुल ही ख़त्म हो गई, ये आपके लिए एक्स बन गया है। तो अब हम नॉर्मली जैसे डिस्क्रीट सीरीज में सॉल्व करते हैं समेशन एफ एक्स अपॉन में समेशन एफ, तो एक्स की जगह अब हमें क्या लेना है, एम लेना है। यहाँ पे अब हम करेंगे summation F M, summation F already कितना आएगा गाइस, 8 4 12 13 14 15, ठीक है। अब हमें एफ एम निकालना है जो कि बहुत ईजी है, फोर टू ज़ा एट, फोर्टी एट, ट्वेंटी, फोर्टीन। अब इसे प्लस करना है, कितना बनेगा ये, तो eight eight sixteen plus four twenty, छः सात आठ नाइन्टी, नाइन्टी आ गया। अब फॉर्मूले में अगर इसको हम पुट कर दें तो ये कितना आएगा, ninety plus fifteen that is 6। तो मीन की वैल्यू कितनी आ गई, 6 आ गई। तो आसान था इसे निकालना। अब अगर हम इसे assumed mean method से करें तो assumed mean method से क्या करेंगे, हमें अपने एम तो देखो आपको तीनों ही सीरीज से करो, एम तो निकालना है, इसकी इंपॉर्टेंस तभी खत्म हो जाएगी जब आप एम निकाल दोगे। और एम आपके लिए एक तरीके से एक्स का ही ट्रीटमेंट देगा, जैसे डिस्क्रीट सीरीज में हम करते हैं। इसमें से अब आप कोई सा भी मिड वैल्यू मान लो, लाइक कोई भी मिड वैल्यू को आप एज्यूम मीन मान लो, लाइक मैंने माना जैसे 6 को, तो अब हमें डी निकालना है, डी फॉर डेविएशन जो कि होता है एक्स माइनस एज्यूम मीन। तो यहाँ पे हमारे पास एक्स नहीं है, क्या है, mid value, M minus assume mean क्या माना हमने, 6। तो 2 माइनस 6 कितना आएगा guys, minus four, six minus six zero, ten minus six four, fourteen minus six eight.
ये आ गया समेशन इसका एट। अब हमें फॉर्मूला क्या लगाना है, हमारा फॉर्मूला बनेगा guys A that is called assume mean plus summation F D. अच्छा, तो अभी हमें एफ डी भी निकालना है। एफ डी क्या होगा, एफ और डी को मल्टीप्लाई करना। सिक्सटीन दैट इज जीरो, टू फोर ज़ा एट, एट वन ज़ा एट। तो अगर इसको हम करें तो आंसर आ रहा है ज़ीरो। तो zero divided by summation of F, आपका फॉर्मूला क्या था, F D divided by summation है, समेशन एफ था फिफ्टीन। तो सिक्सटीन प्लस ज़ीरो कितना, सिक्स प्लस इधर का तो हो गया ज़ीरो, तो आंसर हमारा क्या आएगा सिक्स। तो चाहे आप इस मेथड से करो तो भी आंसर आपका सिक्स आएगा। अब हमें जाना है गाइस स्टेप डेविएशन में। स्टेप डेविएशन में हमें ये करने की नीड नहीं होती, हमें डी डैश निकालना होता है। डी डैश बोले तो क्या होगा, डी को उसके कॉमन फैक्टर से डिवाइड कर देना है, यानी कि जो इस सीरीज में आपको लगता है कि कॉमन चीज़ है जो हर एक उसमें आ रही है टर्म में, तो लाइक चार के टेबल में चार आता है, चार आता है, आठ आता है, तो मैं इसे किससे डिवाइड करूँगी, कॉमन फैक्टर्स फोर से। तो फोर से जब डिवाइड करेंगे तो माइनस वन जीरो वन टू। अब हमें यहाँ पे एफ डी डैश निकालना है, तो एफ डी डैश क्या होगा, एफ को मल्टीप्लाई करना है डी डैश से। सो माइनस वन, एट को जीरो से किया तो जीरो, टू को वन से किया तो टू, देन टू। इसका आंसर कितना आ गया, अगेन जीरो, टू प्लस टू फोर और माइनस फोर से कट गया। अब हमारा फॉर्मूला क्या है, इसी के तरीके से होता है वो भी guys, A plus summation F D dash summation F into C, क्योंकि अब बस एक जो स्टेप डेविएशन क्या है, एक आपने डेविएशन के स्टेप को एक्स्ट्रा कर दिया, वो क्या था कि डेविएशन को डिवाइड कर दिया था कॉमन फैक्टर से। तो अभी हमने एज्यूम मीन माना था सिक्स, एफ डी डैश हमारा आ रहा है जीरो, समेशन एफ है फिफ्टीन इंटू में हमारा क्या है कॉमन फैक्टर जो कि हमने फोर था, फोर, तो इसका तो पूरे का आएगा जीरो, तो सिक्स प्लस जीरो सिक्स, तो आंसर क्या हो गया आपका सिक्स। तो चाहे आप इस मेथड से करो, इससे करो, इससे करो, आंसर आपका सिक्स ही आना है। बट द थिंग इज बहुत आसान से फॉर्मूले हैं गाइस। एक बार एक शीट पर जब आप डिस्क्रीट के लिखोगे, कंटिन्यूस के लिखोगे, तो आपको लगेगा सेम सिमिलर फॉर्मूले हैं इसके भी, किसके साथ, डिस्क्रीट के साथ। बस हमें एक एक्स्ट्रा स्टेप करना होता है कि स्टार्टिंग में ही हमें मिड वैल्यू निकाल लेनी चाहिए और मिड वैल्यू के हिसाब से ही पूरा क्वेश्चन सॉल्व होगा, जैसे डिस्क्रीट सीरीज का होता है। सो ये था guys continuous series. I hope आप लोगों को समझ आया होगा। अगर स्टिल आपके माइंड में कोई डाउट है तो आप या तो कमेंट के थ्रू या फिर इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। Thank you.